वेलकम टू बिपिसेमेकर दस्तो आज है नौ फरवरी 2022 और नौ फरवरी 2022 से संबंदित बिहार करेंट अफेर्श और शाथ हैं और राष्टे रंत राष्टे घर्टनावसित करेंट अफेर्श के जितने भी प्रश्ण बनेंगे सभी प्रश्णों को विसलेशन सहित मैं आपको इस वीडियो मताऊंगा ध्यान देज़ेगा ये वीडियो आपके बिहार में आजित नवले अगामी सभी पर्तों के परिक्षा के द्रिश्टी कोंशी महत्पूर्ण है क्मप्लेट जनकारे में आपको दिया था और आपको बताया था इसका राइट अंसर होगा लताम पलिःफकर बिराना वर्श्ट की आयू में इनका भी हाले में नितन वाई है क्मप्लेट जलते हैं आज की ये पहले प्रश्ण में आज के इस वीडियो के हमारा पहला प्रश्णे की हाली में बिहार के किसी जीले में नए बंदरगा के निर्मान की गोशना की गई है यह गोशना बिहार के किसी जीले के लिए क्या गया है Right answer is option number C यानि की सारन जीले में बिहार में एक नया बंदरगा का निर्मान किया जाएगा आपको पता दूँ इसका राइट आंसर है अप्सन नमर सी तो हाली में केंद्रे पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग बंदरी सर्वारंद सोनेवाल बिहार की सारन जीले के कालूग हाट पर बंदरगा के निर्मान की आधार शिला रखी है ये आपको ध्यान रखना है इसका उद्देश क्या है ये आपसे एक्जाम में पूछा जा सकता है तो आपको ध्यान रखना है ये बंदरगा से जो सबंदेद नदी है ये गंगा और ब्रहमपुत्र है अब यहाँ पर देखे बात आई है गंगा नदी की गंगा नदी से रिलेटेट प्रशनी कई बार आपके एक्जाम में पूछे गये हैं हलागे इसकी विस्तरित जानकार में आपको पहले भी कई बार दिया है आप यहाँ पर मैप पर देख सकते हैं एक जीला है बकसर ये बिहार का जीला है यही पर एक अस्थान है चोसा बकसर में एक अस्थान है चोसा यहीं से का सकते हैं गंगानदी बिहार में परवेश करती है यानि कि बिहार के छित्र में गंगानदी का जो परवेश अस्थल है यह है चौसा जो कि बकसर जीले के अंत्रगत है लेकिन जो हमारा में टॉपिक था बिहार में बंदरगा का जो निर्मान किया जाएगा यह का सकते हैं सारन जीले में यह बलकि सारन एक जीला है, छापरा जो है, यह का सकते हैं सारन जीला का हेटकौाटर है, और सारन जो है बिहार में एक परमंडल भी है, इसकी जानकारी में आपको दिया है कि बिहार में नो परमंडल है, आप यहाँ पर कम्प्लेट जब को देख सकते हैं, बिहार में नो परम इस अन्हाइरान। जीलों और परवंडल की सूची को हमने एड़ किया है आप चाहें तो इसका स्क्रेंड शॉट भी ले सकते हैं चलते हैं दूसरा प्रशन पर यहां पर इस प्रशन में कुछ ऐसे जीजे छुपी वे जो कि आपके जाम में पूछे जाने की संभावना को बढ़ाता है आपको बतादू कि हाली में मंदन कुमार मिस्रा बार कॉंसिल ऑफ इंडिया के लगातार छटी बार अध्यक्ष निर्वाचित होए हैं प्रतिने दिर्ट करते हैं आप यहां पर इनको इस इमेज में भी देख सकते हैं अगला होगा हमारा यहां पर तीसरा प्रशन यह प्रशन के हाली में किस देश के परधान मंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दिया है हाले में किस देश के प्रधान मंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दिया इस प्रशनी का राइट अंसर है अप्सन नमर B यानिकी पेरू आपका बता दूँ कि हाले में पेरू के राष्टपती पेडरो कैश्टिलो दौरा कैबिनेट के फिर से पुनर गठन की घोशना किये जाने के एक दिन बाद देश के नए प्रधान मंत्री हेक्टर वेलर ने इस्तीफा दे दिया दरसल यहाँ पर मामला क्या है यहाँ पर आगे रिखा गया है वहाँ की जो राष्टपती है पेडरो कैश्टिलो द्वारा तीन दिन में ही प्रधान मंत्री पद से बरखास्त कर लिया गया तो इसी को लेगर यहाँ पर यह पर यह प्रश्ट बना है इसे आपको ध्यान रखना है अब यहाँ पर द देखें हम लोग चर्चा कर रहे है इस प्रश्टे में पेरू की तो पेरू की बात करने तो पेरू की राईजानी है लीमा और हाल ही में लीमा में दुनिया की सबसे पुरानी ममी की खोज़ की गये थी ममी आकिर होता किया कई सहरे लोग इसका अर्थ अच्छी दर्थ सمझ रहे हूंगे अब यहाँ पर वैसे लोगों गोख मैं बतादू जो इसका अर्थ नहीं समझ रहे है ममी एक ऐसा कह सकते है सब को कहा जाता है जी से संरख वे मरेवे सब को अगर हम किसी रसायन यह पर का सकता है किसी केमिकल के स्थाहिता से बहुत दिनों तक डगते हैं ममी कहा जाता है I hope कि आप यहाँ पर इसको सौट में समझ चूँके कि ममी आकिर होता क्या है चलिए अब यहाँ पर हम चलेंगे अगले चौथे प्रशन पर लेकिन उसे पहले बता दूँ कि आप लोग अगर बिहार में आईजित हनुवरे BPSC और CDPO जैसे एक्जाम की तयारी में लगए हैं तो हमारे ऑनलाइन टेस्ट स्रीज को जरूर जोइन करें इससे आपको फायदा यह होगा कि अगामे जो भी पर इच्छा हैं सही तरीके से आँकलन आप कर सकते हैं इस टेस्ट स्री से लेटर तमाम इन्फोनेशन आपको इस वीडियो के अंत्र मिलेगा वीडियो के साथ बने रहे हैं चलते हैं अगले प्रशने पे बिजिंग सीद कालन आलमपिक 2022 की सुरुआत कब से हुई है इस प्रशने का हमारा राइट आंसर है अपसर नमर ए यानि कि 4 फरवरी 2022 से यह का सकते सीद कालन आलमपिक की सुरुआत हुई है तो इसकी सुरुवाद जो हुई थी ये स्टीट कालन ओलंपिक खेल की वर्स 1924 में किया गया था और वर्स 1924 की यहां पे चर्चा हुई तो 1924 का इत्यास पी समंदित एक चीज जाद रखिए कि भारत में गरम बात रहें तो रेल बजट को आम बजट से कब अलग किया गया था आपको ये ध्यान एकना है 1924 में ही रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया था अब यहां पर हमारा अगला पॉइंट है कि प्रेश स्वातंतरता सूचकांग तो प्रेश स्वातंतरता सूचकांग में नौर्वेज सिर्ज अस्थान पर रहा हाली का जो रिपोर्ट ह यहां पर आपको अलंपिक के इत्यास से भी कई साले प्रशन देखने को मिलेंगे जूकि बहुत ज्यादा इंपोर्ट है इसका पीडिया फाइल यहां से डाउलोड कर सकते हैं इस वीडियो को टॉपिक स्टड़ी के अंदरका ज्याकर गए वहां पर प्रेलेश में आप दे जाएगा भारत का सबसे सक्तिसाली कंप्यूटर परम परवेगा किस राष्टिय संस्थान में अस्थाफित किया जाएगा इस प्रशन का हमारा राइट आंसर है अप्सन नमर C यनिकी IIT बैंगलोरू आपको बता दूँ कि हाले में IIT बैंगलोरू ने भारत की सबसे सक्तिस प्रशन एक्जाम में पूछे जा सकते हैं अब यहाँ पर अगर हमें इस कंप्यूटर के छमता की बात करें तो परम परवेगा के कुल शूपर कंप्यूटिंग छमता जो है यह तीन दसमेलव तीन पेटा फ्लॉप्स है यह आपको यहां से ध्यान रखना है पेटा प्रशने के हाली में मिले हिमाले से तीन गुने बड़े पहाड को वैग्जानिकों ने क्या नाम दिया है इस प्रशनी का हमारा right answer होगा शूपर Mountain आपको इस प्रश्ण बारें विस्तरित जान कर देदू कि आउस्ट्रेलिया के विग्जानिकों ने धरती पर हिमाले से भी तीन कुना बड़े पहाडों की खोज की है और आउस्ट्रेलिया के नेस्टन इनिवरसिटी की सोध करता जी जू और उनकी स्याथियों ने इसे सूपर माउंटेंस की संग्या दी है ये आप यहां से ध्यान रखिए सूध करता हूं कि रिसर्च के अनुसार यह सबसे पहले लगवग दो अरब साल पहले सूपर माउंटें का निर्मान बाता ये भी आपको द्यान रखिए अस्टेलिया के विग्जानिकों ने इसकी खोज की है और इसका नाम दिया है सूपर माउंटेंस अब यहां पर देखे हैं और हम बात पर हिमाले परवत की तो हिमाले परवत की जो उँचाई है ये 8848 मीटर है आप ये दियान रह rush यहां पर मैं kilom до 1 km नहीं बलकि मींटर बोल रहा है इसकी जो उँचाई है ये 8848 मीटर है लेकिन वहीं पेगर हम इस परवत की बात रहें सुपर मांटेंज की जिसकी खोजवी हाली में भी है तो मान के चली ये 25,000 से अधिक मीटर की होंगे बतलब एक अन्मान के धर पर जो यहां पर कहा जा रहा है तीन गुना बड़ा है इस परशनी का हमारा राइट आंसर होगा विखलप के अधार पर भारत यानि की अप्सन नमर बी इस परशनी का स्यूत्र होगा आपको इस प्रशनी बारें विस्तार से बदादों की बेजिंग सीतकालन ओलंबिक के भव यो उधगाटन शमारों में भारते राजनाईक हिस्ता नहीं लिए इस उधगाटन शमारों को चीन के सिंजांग प्रांत में मानवादिकार उलंगन के आरोपों के कारण अमेरिका और उनके सहयोगियों के राजने एक बहिसकार का सामना करना पर रहा है यानि कि अमेरिका और उसका जो सहयोगी राष्ट हैं जो मतलब का सकते इसमें सपोर्ट कर रहा है कि जो चीन के सिंजयांग प्रांद में मानवाधिकार के परती का सकते मानवाधिकार को जो उलंगन हुआ है तो ऐसा आरूप चीन पर लगाया गया है जिसके बाद ही का सकते हैं ये का सकते हैं बहिसकार किया गया है तो इसमें भारत भी सामिल है ये ध्याने की है हलाकि यहाँ पर गरम बात करें सीद कालिन ओलंपिक की जो बीजिंग में एजित हुआ है आप यहाँ पर देख सकते हैं सीद कालिन ओलंपिक की सुरवात 4 फरवरी 2022 को बीजिंग में भी है जो कि 20 फर्वरी 2022 तक चलेगी इसकी जानकारी मैंने आपको कोई दर्व पहले भी दिया था अब यहाँ पर मारा अगला है आठवा प्रशने यह प्रशने के हाली में किस भारते फोटबलर इस्टार ने इंडियन सुपर लिग के इत्यास में सरवादिक गोल किया है इस प्रशने का राइट आंसर होगा सुनिल चेतरी यह प्रशने हाली का है और आपको अध्यान रखना है सुनिल चेतरी इसका राइट आंसर होगा आप यहाँ पर सुनिल चेतरी को इस इमेज में भी देख सकते हैं आपको बता दो कि भारते फोटबलर सुनिल छेतरी इंडियन शूपर लिग के इत्यास में सरवाधिक गोल करने के मामले में संडुक तरूप से सिर्ष पर आगे हैं यानि कि पहले स्थान पर पहुंच गए हैं सुनिल छेतरी के रमबाते हैं तो सुनिल छेतरी का जन्व तीन अगस्तु 1984 को सिकंद्रावाद भारत में हुआ था और यहां पर हमने आगे लिखा इनके बारे में कि यह एक भारते पैसेवर फूटबलर हैं जो कि इंडियन सूपर लिग की कलब वैंगलोरू FC और भारते राष्टर टीम दोनूप में कप्तान है वे तीन अलगलग कॉंटेनन में प्रोफेशनल फूटबॉल खेलने वाले एकलोते इंडियन फूटबलर हैं और साथ ही सुनिल छेतरी ने अभी तक ISL में दो हैट्रिक लगाई है किसी भी इंडियन फूटबलर दोवरा ये सबसे ज़्यादा है का रिकॉर्डिन के नाम है तो ये तमाम चीज़े सुनिल छेतरी से रिलेटेट है ये इनके कुछ परमुक उपलब्दियां है जो कि यहाँ पर हमने एड्ट किया है सभी चीज़ों को आप अपनी कॉपी में नोट किजी या पे लिए बहुत ज़्यदा इंपॉटन्ट हो सकते हैं अब यहां से मैं आपको एक प्रशनी बूच रहा है आप लोग कमेंट करके मुझे बतलाईएगा ये सिगंद्राबाद जो यहां पर हमने लिखा है तीन अग प्रशनी तो अम आप लीडा ने अपनी करेंग कर बड़ाद आप लुटन्ट ही पर यहां बहुत देर फाम इंस्टाग्राम यूज करते हैं, तो इस मतलब टेक आप ब्रेक फिचर का इस्तमाल करते हैं, वहाँ पर टाइम स्लोट फिक्स करके, मतलब ये समय आप निर्धारित कर पाएंगे, कितना समय आपको मतलब यहाँ पर बिताना है, इसके बाद आपको यहाँ पर इस प्रशनी का राइट अंसर होगा, डिटेल सीजे हमने साइड में लिखा कि और तीसरा जो ही है, साउत अफ्रेका ये के दक्षिन अफ्रिका के है, भारत की जो मतलब यहाँ इस मतलब लिष्ट में चौथे अस्थान पर है, यह चीज़े यहाँ से आपको ध्यार रख रहा है, अंडर 19 से समय तभी जो वर्ल्ड कप हुआ था, इसे समय थे हमने एक वी वीडियो को देख सकते हैं, और एक यहाँ पर यह द्धन के अगर आपको लगे कि इस से आपकी हेल्फ हो रही है, तो पिलीज आप लोग वीडियो को लाइक जरू कीज़े, और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट भी जरू कीज़े, चलते आज के 11 प्रशन प्रश अब इस ज्रीज में जीत मिले थी, लेकिन इस जीत के बावजूत भी जस्टिन लेंगर ने कोच पद से इस्थिफाह देदिया, अब उसका पीछे का वज़े किया है, कुछ चीज़े हमने यहां पे लिखे है कि इसके पीछे यह आरूप लगा जा रहा है कि कुछ senior ख़्िल तो आपको ध्यान दखना है, जस्टिन लेंगर इसका राइट आंसर हो सकता है, या फिर का सकता है, और शल्या टीम के कोश्ट है, यह तमाम चीज़े यहां से आपको इस तरह से याद रखने हैं, ठीक है, चलते हैं आज के हम यहां पर इस वीडियो के प्रश्नी को रहा है, आ कितने अधीक लोगों का पासपोर्ट जारी किया गया है, और आप बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, आप यहां पर इसको कमेंट बॉक्स में भाग लेना चाहते हैं, वीपेसी में एकर अप के थ्रू भाग ले सकते हैं, और यहां पर वीपेसी में एकर अप पर जो उनलाइन टेश्ट स्रीज आपको मिलेगा, इसके अलावे जो हमारे मेटरियल हैं, जिसमें आपको बिहार राज्टे अंतराष्टे सारे करेंट अफेर्स से डेली बेसिस पर परवाइट के जाएंगे, इसका आपको मंतली नोट्स भी मिलेगा, और साथ साथ येरली नोट् के संपूर्ण तयारी होगी हमारे मेटरियल से, और इसके लावे और भी कई सारे नोट्स और टॉपिक बेट्स नोट्स नोट्स हैं, वो तमाम चाहिए यहाँ पर आपको BPSC Maker App पर मिल जाएगा, इससे आपकी तयारी बहुत अच्छे तरह से होगी, आप शाहे हैं तो इसक जाहिए.